Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि फिफ्थ ऑफ मई 24 को जो नीट का एग्जाम है, उस एग्जाम के लिए ड्रेस कोड क्या होगा, क्या पहन कर के जाना है, क्या पहन कर नहीं जा सकते हैं और कौन-कौन से आइटम लेकर के जाना है। Admit Card के साथ आपको कौन-कौन से आइटम्स अलाउ हैं और कौन-कौन से आइटम्स नहीं लेकर के जाना है, इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इस विषय पर। तो सबसे पहले हम इसका इंफॉर्मेशन बुलेटिन देख लेते हैं, जिसमें NTA ने क्लियरली लिख रखा है ड्रेस कोड के बारे में। तो ड्रेस कोड में सबसे पहले ये है कि इसमें आप हैवी क्लोथ पहन करके नहीं जा सकते। हैवी क्लोथ के अंदर आते हैं जैसे कोट वगैरह हो गया, जैकेट्स हो गए, आपने शर्ट के ऊपर कोट पहन लिया या जैकेट्स पहन ली, तो ये पहन के नहीं जाना है। वैसे गर्मियों के टाइम में ये कोई पहन के जाता भी नहीं है और ये पहन के जाना भी नहीं है, तो हैवी क्लोथ आपको नहीं पहन करके जाना है। इसके अलावा लॉन्ग स्लीव, चाहे शर्ट हो वो या टी शर्ट हो, बिल्कुल ही नहीं पहन के जाना है। आप हा, हाफ स्लीव शर्ट पहन सकते हैं, हाफ स्लीव टी शर्ट पहन सकते हैं। कहने का मतलब लंबे बाजू की शर्ट या टी शर्ट नहीं पहन के जाना है, हाफ बाजू की जो टी शर्ट और शर्ट होती है वो पहन के जाना है आपको एग्जाम हॉल में एग्जाम देने के लिए। अगर जो कैंडिडेट पारंपरिक पोशाक पहन के जाना चाहते हैं, जो पारंपरिक पोशाक पहन के जाना चाहते हैं, वो एग्जाम सेंटर पर वन आवर्स पहले रिपोर्ट करें, यानी कि डेढ़ बजे लास्ट एंट्री है एग्जाम हॉल में इंटर करने की, तो उनको एटलीस्ट साढ़े बारह बजे तक एग्जाम सेंटर पर पहुँचना है ताकि उनकी चेकिंग हो सके। जो पारंपरिक पोशाक पहनना चाहते हैं, जो सिख कैंडिडेट्स हैं, कृपाण पगड़ी वगैरह पहन के जाना चाहते हैं, जो मुस्लिम लेडीज कैंडिडेट हैं बुर्का पहन के जाना चाहते हैं, तो वो साढ़े बारह बजे तक एग्जाम हॉल में एग्जाम सेंटर पर पहुँच जाएँ। इसके बाद में स्लीपर और सैंडल्स लो हील्स की पहन सकते हैं, यानी कि जो ऊँची एडी की सैंडल्स आती हैं वो भी नहीं पहनना है, और स्लीपर्स जो ऊँची जो हील्स की आती हैं वो नहीं पहनना है। आपको सिर्फ सिंपल स्लीपर पहन सकते हैं, सैंडल पहन सकते हैं, वो भी सिंपल, ये परमिटेड है। शूज आपको बिल्कुल अलाउ नहीं है। तो आपके लिए ये दो चीज बिल्कुल बैन होगी ड्रेस कोड में, एक तो शूज नहीं पहनना है और एक लॉन्ग स्लीव टी शर्ट या शर्ट या कुछ भी हो लॉन्ग स्लीव का नहीं पहनना है, आपको हाफ स्लीव का पहनना है। इसके अलावा NTA की तरफ से कोई मनाही नहीं है कि आपने ये पहन के जाना है, ये नहीं पहन के जाना है। ये जो दो आइटम मैंने आपको बताए हैं ये नहीं पहन करके जाना है और हैवी क्लोथ भी नहीं पहन के जाना है इसमें।
बाकी आप पहन सकते हैं, आप टी शर्ट पहन सकते हैं, हाफ स्लीव शर्ट पहन सकते हैं, हाफ स्लीव जींस पैंट पहन सकते हैं, इसके अलावा पजामा वगैरह पहन के जा सकते हैं, तो ये आप पहन करके जा सकते हैं। एक दूसरी सी आपको मैं बताऊं, आजकल तो इंफॉर्मेशन बुलेटिन में लिखा नहीं आता है NTA की में, लेकिन बिग बटन्स भी पहले अलाउ नहीं हुआ करते थे, तो आप ऐसी ड्रेस मत पहन के जाएं जिसमें बिग बटन्स हो और बिग पॉकेट्स हो, ऐसे जीन्स भी मत पहन के जाएं। आप सिंपल जीन्स वगैरह सिंपल पहन के जाएं जिसमें बिग पॉकेट्स ना हो, बिग बटन्स ना हो, इस प्रकार के आइटम्स आप नहीं पहन के जाएं तो वो आपके लिए बेटर रहेगा। इसके बाद में ये तो हो गया कि आपको क्या पहन के जाना है और क्या नहीं पहन के जाना है, तो इसमें आपको बिल्कुल परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। ये तो बिल्कुल सिंपल सा है कि आपको लॉन्ग स्लीव नहीं पहनना है और शूज नहीं पहनना है। इसके अलावा आप पहन के जा सकते हैं एक सिंपल ड्रेस। अब आइटम्स कौन-कौन से लेकर के नहीं जाना है, तो इसमें क्लियर दे रखा है कि आपको एक तो Admit Card लेके जाना है, फोटो लेके जानी है, ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल ले जा सकते हैं आप, और अगर पीडब्ल्यूडी हैं तो सर्टिफिकेट लेके जा सकते हैं, और इसके अलावा आप कुछ भी नहीं लेकर के जा सकते। इसमें प्रिंटेड और रिटर्न जो मटेरियल है वो नहीं लेकर के जा सकते इसमें। और इसमें ज्योमेट्री बॉक्स हो गया, पेंसिल बॉक्स हो गया, plastic pouches, calculator, pen, scale, writing pad, pen drive, eraser, calculator, long table, pen, scanner, इस प्रकार के आइटम आप नहीं ले जा सकते। Mobile phone, Bluetooth, earphone, microphone, pager और हेल्थ बैंड भी नहीं ले जा सकते इसमें। इसके अलावा आप जो चश्मा, नजर का चश्मा पहनते हैं वो बिल्कुल पहन के जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा जो फैशन वाले चश्मे होते हैं, जैसे ब्लैक हो गया, वो फैशन के लिए पहनते हैं स्टूडेंट, वो नहीं लेकर के जाना है। हैंडबैग्स नहीं लेके जाना है, बेल्ट कैप वगैरह नहीं लेके जाना है। इसमें ब्रेसलेट वगैरह, कैमरा वगैरह, तो इस प्रकार के ये आइटम आपको नहीं ले जाना है, वॉच वगैरह नहीं ले जाना है। ऑर्नामेंट्स हैं वो आपको नहीं पहन के जाने हैं, मेटेलिक आइटम भी नहीं पहन करके जाना है, ये लेकर के भी नहीं जाना है इसमें। इसके बाद में जो फूड आइटम है वो भी नहीं लेकर के जाने हैं। आपको ओपन फूड से या पैकेट होते हैं जो फूड्स के, वो भी नहीं लेके जाने हैं। वाटर बोतल, एक ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल आप ले जा सकते हैं। इसके अलावा अगर और भी कोई ऐसे आइटम्स होते हैं जैसे माइक्रो चिप हो गया, कैमरा हो गया, ब्लूटूथ डिवाइस हो गए, ये आप नहीं ले जा सकते हैं। एक इसमें मेन बात यह है कि अगर कोई स्टूडेंट अकेला जाता है, जिनके साथ में पेरेंट्स नहीं जाते हैं, तो वो ये आइटम अपने अरेंजमेंट पर रख करके जाएं कहीं, जैसे कि एग्जाम सेंटर के बाहर कोई शॉप वगैरह है उसमें रख दें आप के साथ आपके पेरेंट्स नहीं हैं, या फिर किसी ऐसे जानकार को दें जिनको आप जानते हैं जो अकेले जाते हैं। नहीं तो ज़्यादातर स्टूडेंट के साथ पेरेंट्स जाते ही हैं, तो पेरेंट्स को ये अपना सामान देके जा सकते हैं वो। लेकिन इनमें ये लिखा है कि एग्जाम सेंटर पर इस प्रकार की कोई सुविधा नहीं होगी कि आपका ये जो आइटम है वो रखा जाए वहां पर। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है इसमें।
इसके बाद में जो नेक्स्ट अभी एग्ज़ाम सेंटर से एग्ज़ाम सिटी रिलीज़ हुए हैं, उसमें भी ये क्लियर लिखा हुआ है तीन चार चीज़ें कि आपको क्या लेकर के जाना है। इसमें सबसे पहले 11 बजे एग्ज़ाम सेंटर ओपन हो जाएगा, यानी कि सुबह 11 बजे एग्ज़ाम सेंटर ओपन हो जाता है और 11 बजे से एंट्री शुरू हो जाती है। तो आप 11 बजे से एग्ज़ाम हॉल में जा सकते हैं अंदर। इसके बाद में डेढ़ बजे बाद, दोपहर डेढ़ बजे बाद में किसी भी कैंडिडेट को एंट्री नहीं दी जाएगी। इस टाइम पर गेट क्लोज हो जाता है और ये क्लियरली गेट क्लोज हो जाता है। आप समय से पहले पहुँचे, एक दो आवर्स पहले पहुँचने से कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है आपको। इतनी सारी आप स्टडी कर भी नहीं पाओगे कि एक आध घंटे में ही मैं सारा सब कुछ याद कर लूँ उसमें। तो आप एग्ज़ाम के लिए तैयार होके एग्ज़ाम हॉल में आप टाइम से पहले पहुँच जाएँ इसमें। एग्ज़ाम जैसे ही खत्म होगा, उसके बाद ही आप एग्ज़ाम हॉल से बाहर आ सकते हैं। आपने पहले अगर पेपर अटेम्प्ट कर लिया तो पहले नहीं आ सकते, यानी कि जो टाइम है पाँच बज के बीस मिनट का शाम को, इसके बाद ही आपको एग्ज़ाम सेंटर छोड़ने की, एग्ज़ाम हॉल छोड़ने की परमिशन होगी। एग्ज़ाम सेंटर आपके Admit Card पर इंडिकेट होगा, ये आप पहले विज़िट कर सकते हैं या अपनी प्लानिंग बना लें कहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर है, क्योंकि कभी-कभी ये एग्ज़ाम सेंटर एक ही नाम से दो भी होते हैं। 2019 में मेरे साथ भी, मेरे लड़के के साथ ऐसा हुआ था, इसलिए मैं सभी को यही सलाह देता हूँ कि आप पहले वेरीफाई कर लें कि आपका एग्ज़ाम सेंटर कहाँ है और उस पर कैसे पहुँचना है, एक प्लानिंग सेट कर लें आप इसमें। इसके साथ ही आप एक वैलिड आईडी कार्ड भी लेकर के जाना है। ज़्यादातर स्टूडेंट के पास आधार कार्ड होता है तो वो अपना आधार कार्ड लेकर के जाएँ और बाकी अगर किसी कैंडिडेट के पास आधार कार्ड नहीं है या उसमें कोई प्रॉब्लम है, मिस्टेक्स है, तो या फिर अदर आईडी भी ले जा सकते हैं जो मैंने आपको बता रखी है, वो आप आईडी ले जा सकते हैं, पासपोर्ट ले जा सकते हैं, राशन कार्ड ले जा सकते हैं जिसमें फोटो हो, तो इस प्रकार से फोटो की आईडी वाले आप यहाँ ले जा सकते हैं आईडी। तो इसमें जो ले जाने वाले आइटम हैं एग्ज़ाम हॉल में, ये पर्सनल ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल आप ले जा सकते हैं, जो सफ़ेद उसमें दिखाई देना चाहिए कि वाटर है इसके अंदर, ऐसी ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल ले जा सकते हैं। ये जरूरी नहीं है कि आपको लेकर के जाना है, क्योंकि एग्ज़ाम सेंटर पर भी इस प्रकार की सुविधाएँ अवेलेबल होती हैं वाटर वगैरह की, तो ये जरूरी नहीं है, आप ले जाना चाहें तो ले जा सकते हैं, अदरवाइज इसकी कोई जरूरत भी नहीं है। अगर आपको बीच-बीच में प्यास लगती है, आप सोचते हैं कि मेरे को डिस्टर्ब होगा बार-बार बाहर जाके पानी पीने में, तो आप अपने साथ ले जा सकते हैं ये बोतल। इसके बाद में आपको एक एडिशनल फोटो लेकर के जानी है, छोटे साइज की, Admit Card के साथ एक छोटे साइज की फोटो लेकर के जानी है जो एग्जाम हॉल में अटेंडेंस सीट पर पेस्ट करनी है, वो छोटी फोटो लेकर के जानी है। छोटी फोटो का मतलब होता है साढ़े तीन इंटू साढ़े चार सी एम ये छोटी होती है फ़ोटो, छोटी फ़ोटो सब जानते हैं आप, जिसको पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो कहा जाता है। इसके बाद में Admit Card लेकर के जाना है। Admit Card के दो पेजेज होते हैं। दो पेज में फ़र्स्ट पेज पर आपकी सारी डिटेल होती है, उसमें भी एक छोटी साइज़ की फ़ोटो पेस्ट करनी होती है, पेरेंट्स वगैरह के सिग्नेचर होते हैं, स्टूडेंट के सिग्नेचर होते हैं। और जो दूसरा पेज होता है उसके अंदर पोस्ट कार्ड साइज़ की फोटोग्राफ पेस्ट की जाती है। तो ये पोस्ट कार्ड साइज़ की फोटोग्राफ आप घर से ही पेस्ट करके ले जाएँ तो अच्छा है। पोस्ट कार्ड साइज़ की फोर इंटू सिक्स इंचेज की फ़ोटो होती है पोस्ट कार्ड साइज़ की फ़ोटो, यानी कि ये बड़ी फ़ोटो होती है और Admit Card के second पेज पर ये पेस्ट करके आपको ले जानी है। अगर कोई कैंडिडेट पीडब्ल्यू है, यानी पीडब्ल्यूडी विकलांग कैंडिडेट है, तो उसके रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स ले जाना है, उसने स्क्राइब ले रखा है तो स्क्राइब के भी आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, जो विकलांग कैंडिडेट है उनके लिए है ये कंडीशन। तो ये सारे आइटम आपको लेकर के जाने हैं। बाकी आपको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, मोबाइल फ़ोन और जो अदर आइटम्स बैन कर रखे हैं इंफॉर्मेशन बुलेटिन में मैंने आपको पहले बता दिए हैं, वो लेकर के नहीं जाना है। यही लेकर के जाना है आपको, Admit Card लेकर के जाना है और पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ लेकर के जाना है, वहाँ अटेंडेंस शीट पर चिपकाना है और पोस्ट कार्ड साइज़ का फोटोग्राफ आपको second पेज पर ले जाना है चिपका करके। और इसके बाद में अगर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो ओरिजिनल आपको आईडी प्रूफ लेकर के जाना है और सर्टिफिकेट लेकर के जाना है इसमें। इसके बाद में फोर इंटू सिक्स इंचेज का जो कलर फोटोग्राफ है आपने, ये फोटोग्राफ वही लेकर के जाने हैं जो आपने application form फिल करते समय वहाँ पर अपलोड किए थे, वो फोटोग्राफ्स आपको यहाँ लेकर के जाने हैं। पासपोर्ट साइज़ का फोटोग्राफ साथ में लेकर के जाना है और पोस्ट कार्ड साइज़ का second पेज पर पेस्ट करके लेकर के जाना है। इसके अलावा पेन वगैरह कुछ भी नहीं लेकर के जाना है। पेन, बॉल पेन वहाँ पर एग्ज़ाम सेंटर पर आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो ये सारी बातें मैंने आपको बता दी हैं, ड्रेस कोड के बारे में बता दिया है, घबराने वाली कोई बात नहीं है। आराम से आपको एग्ज़ाम देनी है। ऐसा नहीं है कि मैं कोई सी ड्रेस इस प्रकार से पहन के जाऊँ, मेरे को एग्ज़ाम सेंटर पर कोई बैठने नहीं देगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपने तीन आइटम नहीं पहने, एक तो हैवी ड्रेस नहीं पहननी है, दूसरी चीज शूज़ नहीं पहनने हैं और लॉन्ग स्लीव के क्लोथ्स आपको नहीं पहनने, तीन आइटम नहीं पहनने, बाकी आप पहन के जा सकते हैं। तो ड्रेस कोड में कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है और नहीं आपको टेंशन लेने की आवश्यकता है। इसके अलावा आपको कोई भी सामान नहीं लेकर के जाना है। Admit Card ले जाना है, दो पेज में होगा, second पेज पर पोस्ट कार्ड साइज़ का फ़ोटो चिपकाया हुआ होना चाहिए। एक फ़ोटो आपने साथ में लेके जाना है, छोटा फ़ोटो, Admit Card लेकर के जाना है, एक आईडी प्रूफ लेके जाना है और ट्रांसपेरेंट वाटर बोतल अगर लेके जाना चाहें तो ले जा सकते हैं। इसके अलावा जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं वो सर्टिफिकेट लेके जाना है उनको। इसके अलावा कोई भी आइटम एग्ज़ाम हॉल में नहीं लेकर के जाना है। वहाँ बिल्कुल शांति से आपको परीक्षा देनी है, एग्ज़ाम देनी है और बिल्कुल भी घबराना नहीं है, अच्छे तरीके से आप एग्जाम दो। अगर आप ठीक तरीके से ईमानदारी से एग्जाम दोगे आप बिल्कुल सफल होंगे। इसी के साथ में मैं ये वीडियो यहाँ एंड करता हूँ। मैं ईश्वर से कामना करता हूँ कि आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा हो। Best of luck.